बोपाल में कोरोना वाइरस के साथ 23 मरीज सामने आने सी खड़ कंप मच गया है सो वासबा कोरोना पॉजिटिव पांच और मरीज मिलने के साथ ही बोपाल में संक्रमितों की संखिया 46 पर पहुच गई है जबकि एक यक्ति की मौत हो चुकी है बोपाल के बिगरते हालाद देखती हुए प्रशासन ने 6 अप्रेल से टोटल लॉकडाउन का फैसला लिया है टोटल लॉकडाउन के दराज सिर्फ दवा दूद की दुकाने और पैट्रोल पंप खुली रहेंगे कोरोना वारिस की चेन को तेजी से बढ़ने से रोकने के लिए भोपाल के जरा प्रशासन ने सक्त निर्णे लिया है नगनिक मावशक सामगरी घर-घर पहुचाएगा मुक्यचे के सवस्वास्त दिकारी सुधीर कुमार डहरिया ने बताया कि सोमवास सब जो रिपोर्ट में लिए है उसमें पांच नए कोरोना पॉजिटिव आए है सभी कोरोना पॉजिटिव भोपाल के रहने वाले है भोपाल में अगत तक कोरोना वारिस के 46 मामले सामने आ चुके है जबकि कुरोना वायरस की कारण पहली मौद भी हो चुकी है प्रतक शहर के पौश इलाके अरेरा कॉलोनी में चौकिदार था 62 वर्षी व्यक्ति का नाम नरेश खटिक बताया जा रहा है जो इब्राहमपुर इलाके में रहते थे और अरेरा कॉलोनी इस्थित बिटन मार्केट में चौकिदारी का काम करते थे पौरोना वायरस के संक्रमन के बढ़ते वरीजों को देखते हुए भूपाल के 24 इलाकों को कंटिनमेंट एरिया घूशित किया जा चुका है शहर की प्रोफेसर कॉलोनी विचितर नगर दुर्गा नगर, सेमरा चांदबड, आहास्ता रुस्तम खा, श्यामला हिस, तलिया, रहमानिया मज़द, हिंद कॉन्वेंट स्कूल के पीछे एजबाग और फॉल्चिन प्राइड कॉलोनी त्रिलंगा को पहले ही कंटेनमेंट शेतर घोशित किया गया है, इसके अलावा बढ़वाली मज़द, जहांगीराबाद, परिसलाइन, टीटी नगर, चार इमली, शिवाची नगर, इंद्रा नगर और बाग उम्राव दुल्हा को भी कंटेनमेंट एरिया घोशित किया गया है, मधिविदेश संचनाले स्वास सेवाएं द्वारारात जारी हुए, मीडिया बुलिटिन के बताबिक इंदोर में सबसे जादे 135 पॉजटिव केस सामने आये हैं और अब तक 9 मरीजों की मौत हो चुकी है, मही भुपाल में 41 केस सामने आ चुके हैं और एक की मौत हुई है, इसके अलावा उजेन में भी 7 पॉजटिव मरीजों में से 2 की मौत हो चुकी है, जबलपुर में कोरोना पीडित मरीजों की संख्या 8 है और 3 मरीज स्वस्थ होकर घर लोट चुके हैं, मही मुरेना में अभी तक 12 पॉजटिव केस सामने आये हैं, ग्वाले शिवपुरी में 2 दो पॉजटिव केस सामने आ चानल और प्रेस बेल इकन फोर अप्डेट्स